हेलो फ्रेंड्स मैं सचिन अरोडा आप सभी का एक बर फिर से स्वागत करता हूँ अरोडा एजुकेटर केस ओफिशियल यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे जहां आज के सेशन में हम लोग बात करेंगे हाल डिस्क के बारे में काफी interesting topic है हाल डिस्क और exam में काफी सारे question भी देखने को मिलते हैं मुझे पूरी उमीद है कि अगर आप इस session को बहुत अच्छे से देखेंगे तो exam में पूछे जाने वाले सभी question को आप एकदम सही तरीके से कर पाएंगे best 35 questions के बारे में और concept को लेकर भी हम इस session में बात करेंगे देखी हाल डिस्क की अगर हम बात करें तो हाल डिस्क क्या है हाल डिस्क एक तरीके की secondary storage device है यानि एक ऐसी device जिसमें हम अपने computer के सभी data को store करके रख सकते हैं no doubt ये काफी slow काम करती है क्योंकि fastest memory के case में हमारे पास और कई option और कई विकल्प available हैं जैसे RAM है हमारे पास जो temporary है लेकिन fastest है register है हमारे पास cache memory है जो की काफी fast तरीके से काम करती है जबकि hard disk का जो काम करने का तरीका है no doubt ये slow है slow इसलिए भी है क्योंकि ये एक तरीके की permanent device है और यहाँ पर हम maximum data को store करके रख सकते हैं और time आने पे हम इस data को fetch करते हैं तो चलिए आज की session में जानते हैं कि हाल disk पर बेस्ट कौन-कौन से question बन सकते हैं लेकिन उससे पहले ये जरूर आप जान लीजे कि magnetic disk की जब भी हम बात करते हैं तो there are two types of generally magnetic disk are classified यानि magnetic disk को दो तरीके से classify किया जा सकता है नमबर वन तो हाल disk है और नमबर टू है आपकी floppy disk तो floppy disk का आज कल इस्तमाल तो होता नहीं है लेकिन हाँ floppy disk भी काफी important chapter बनता है इसकी बारे में भी हम लोग बात करेंगे आगे आने वाले session में लेकिन आज के session में बात करते हैं हाल disk से related तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं किसकी सरीके के question पूछे जा सकते हैं यह रहा पहला question हाल डिस्क से related हाल डिस्क की father यानि founder का आपको नाम बताना है option है Mr. John One Newman, Alan Turing, Reynolds B. Johnson, Ada Lovelace या James Russell बिलकुल सही हाल डिस्क को बनाने वाली जो personality हैं उनका नाम है Reynolds B. Johnson तो याद रखिएगा Mr. Johnson is known as the founder of हाल डिस्क जबकि John One Newman इनको माना जाता है computer architecture का founder तो अगर कभी भी एक्जाम में computer architecture के founder की बात हो तो आंसर हो जाएगा John One Newman, Alan Turing इनको computer science का founder कहा जाता है Ada Lovelace ये पहली programmer है, she is known as the first world programmer, दुनिया की सबसे पहली programmer और James Russell इन्होंने CD और DVD यानि optical डिस्क को बनाया तो अगर CD या DVD के founder पूछते हैं तो आंसर होगा James Russell तो इस तरीके से हम लोग ने सारे options में देख लिया कि किस-किस option का क्या-क्या सही जवाब हो सकता है अगला question When was the hard disk drive invented? hard disk बोलें या hard disk drive बोलें बात एक ही है तो hard disk drive यानि hard disk को कब invent किया गया, कब बनाया गया? तो दुनिया की सबसे पहली hard disk बनाई गई 1956 में तो आंसर होगा 1956 नेक्स्ट, which company made the first commercial hard disk drive? तो आपको ये तो पता चल गया कि 1956 में पहली hard disk drive मतलब पहली hard disk बनी अब ये किस company के द्वारा बनाई गई ये भी आपको पता होना चाहिए तो IT sector की सबसे पुरानी company बिलकुल सही that is IBM यानि International Business Machine के द्वारा पहली hard disk drive बनाई गई तो आंसर हो जाएगा IBM नेक्स्ट, first hard disk drive was installed in which computer? पहली hard disk 1956 में बनाई गई और जिस company ने बनाई वो थी IBM अब ये किस computer में लगाई गई बनाने के बाद में तो उसका नाम क्या है? तो दुनिया की जो पहली hard disk थी वो जिस पहले computer पर लगाई गई उसका नाम था RAMAC 305 answer is RAMAC 305 very good, अगला question hard disk is also called as hard disk को और किस किस नाम से जाना जा सकता है? hard disk drive, hard drive, fixed disk, all of these, ये none of these तो बिलकुल इसका answer होगा all of these क्योंकि hard disk को HDD मतलब hard disk drive, hard drive, या fixed disk इन सभी नाम से हम इसको जान सकते हैं next question which one of the following is an example of secondary memory? दिखे, computer में आप ने पढ़ा होगा, आपको पता होगा कि primary memory और secondary memory दो तरीके की mainly memory होती है primary memory की case में हम RAM, ROM और Cache इनको रखते हैं जबकि secondary memory के case में जितनी भी storage devices हैं उनको हम place करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं hard disk drive आपकी storage device की तरीके से काम करती है तो यही हो गई आपकी secondary memory जबकि operating system, ये एक system software का example है printer, ये एक hardware है और output device है scanner ये भी एक hardware है लेकिन scanner आपका input device में count होता है जबकि ROM primary memory का example है next C है जो hard disk बनाती है Seagate, नाम सुना होगा Seagate की hard disk आती है IBM, Microsoft, 3M या Acer देखिए वैसे दो बड़ी companies हैं जो hard disk में बहुत famous हैं जिसे western digital के नाम से जाना जाता है और दूसरी है Seagate लेकिन पहले number पर WD आती है इसका market share बहुत बड़ा है और सबसे famous है लेकिन WD तो यहां दिख नहीं रहा तो अब दूसरे number पर हमने आपको क्या बताया Seagate Seagate है क्या? बिलकुल है तो यह हो जाएगा आपका सही जवाब That is Seagate Right? Hard disk drives are considered as Hard disk drive कैसी storage devices है? यह flash storage है Volatile है Non-volatile है या all of these है या none of these है तो थेकिए hard disk drive क्योंकि यह secondary storage है और इसकी सासत यह permanent storage भी है Permanent का मतलब होता है Non-volatile और temporary का मतलब होता है Volatile तो यह permanent है इसलिए answer क्या हो जाएगा Non-volatile storage Is the correct answer तो मुझे पूरी उमीद है कि आप question के answer खुद भाग खुद भी दे पा रहे होंगी तो देखिएगा आखरी तक आप कितने सही question के answer दे पाते हैं पाता बेसिकली केबिल के प्रकार है यह आप कह सकते हैं यह ports के type है तो पाता भी सही है SATA भी सही है IDE यह भी सही है और SCSI यह भी सही है यानि यह सभी आपके hard disk को connect करने के लिए ports हैं जिनका इस्तमाल किया जाता है और यह question भी काफी बार exam में पूछते हैं as well as इनकी full form भी काफी important है पाता की full form है parallel advanced technology attachment serial advanced technology attachment यह SATA है यानि parallel or serial में खली अंतर है बाकी ATA का मतलब होता है advanced technology attachment IDE यह है integrated drive electronics और SCSI इसकी full form भी काफी important है small computer system interface तो यह चार तरीके के आपके ports होते हैं जिसके थूँ hard disk को connect किया जाता है next question a hard disk drive can be directly connected to a PC via hard disk को personal computer से direct connect किया जा सकता है किसकी मदद से SCSI parallel interface WAN interface USB interface या फिर all of these तो अभी हम लोग ने देखा कि hard disk को connect करने के लिए काफी सारे ports का इस्तमाल किया जा रहा था जिसमें SCSI interface यहां बिल्कुल सही answer बैठेगा small computer system interface क्योंकि बाकी तो देखी option में ही available नहीं है तो SCSI is the correct answer next what is the full form of SCSI तो अभी हम लोग ने पीछे देखा कि SCSI एक तरेके का port है जिसके थूँ hard disk को connect किया जाता है और SCSI की full form होगी small computer system interface second बिल्कुल सही जवाब होगा next question what is the best way to protect your hard drive data अब देखो क्योंकि hard disk में सारा data होता है available तो सबसी बड़ी responsibility भी यही होगी कि हम hard disk को सुरक्षित रख पाए उसमें रखे हुए data को सुरक्षित रख पाए तो यह कैसे possible है बताईएगा regular backup ले periodically defragment किया जाए इसको समय समय पर defragment किया जाए run check disk at least once in a week run scan disk at least once in a week या all of these तो दिखिए protect करने का सबसे अच्छा तरीका है कि अगर आप backup maintain करते हुए चलेंगे regular interval of time यानी समय समय पर तो आपकी data में अगर कोई damage भी होता है या hack भी होता है तभी आपको बहुत ज़्यादा फरक नहीं पढ़ने वाला क्योंकि आपके पास कहीं न कहीं उसका backup भी maintain है तो answer क्या होगा that is regular backup next question process by which you fit more data into hard disk is called यानी वो process जिसके तहत आप ज़्यादा से ज़्यादा data को hardest में रख सकते हैं इस technique या इस process को क्या बोला जाता है extraction, defragmentation, compression, scanning या formating तो hard disk में ज़्यादा से ज़्यादा data को रखना तभी possible है जब आप data को collect करें और इसको compress करें तो बिलकुल answer यहाँ पर होगा compression क्योंकि बहुत सारे software आते हैं जिसके थूँ आप data को compress कर सकते हैं जैसे winzip, winrare इनके थूँ आप किसी भी data को क्या कर सकते हैं compress कर सकते हैं तो compression वो technique है जहाँ पर ज़्यादा data आप save कर सकते हैं कम space में next to return compressed file to uncompressed file in hard disk we must कह रहा है अब आपने hard disk में file को compress कर दिया अब उसे uncompressed आपको करना है तो इसके लिए क्या किया जाएगा delete कर दी जाएंगी files extract की जाएंगी archive है, zip है या all of these है तो हम जानते हैं zip की हुए data को अगर हमें unzip करना होता है यानि अगर हमें उसे uncompressed mode पे लाना होता है तो हम क्या करते हैं extract करते हैं files को तो बिल्कुल इसका सही answer होगा extract the files or extract them अगला question this utility checks for the problem on the hard disk such as bad sector या virus देखो कितना प्यारा question है question कहा रहा है ये एक utility software है जिसके द्वारा hard disk में जो bad sector create हो जाते हैं या hard disk में जो virus जैसी problem आ जाती हैं उनको check किया जा सकता है तो किस theorem के थूँ या किस process के थूँ hard disk में bad sector और virus को हम check कर सकते हैं या remove कर सकते हैं compression, disk, fragmentation scan disk, encryption और decryption या all of these तो आप जानते हैं अगर हमें पता लगाना है कि वाकी में hard disk में problem है या नहीं तो हमें उसको scan करना होगा तो इसका मतलब the correct answer is scan disk और इसी के थूँ हम पता लगा सकते हैं कि bad sector कितने create हुए हैं और virus enter है या फिर नहीं है जैसे antivirus भी हम लोग scan करवाते हैं antivirus के थूँ और antivirus scan करने के बाद बताता है कि यह यह virus पाए गए अब आप इसको delete कर दीजी Getting the point Next question What is the process of deleting all the data on the hard drive? Hard disk या hard drive में data को delete करना क्या किलाता है? Delete, Erase, Uninstall, Cleaning या Formatting And the correct answer is formatting तो जब भी हम format करते हैं किसी भी disk को उसमें रखा हुआ data बिना recycle बिन में जाए पूरी तरीके से क्या हो जाता है? Delete हो जाता है That is the correct answer Next one It is the process of dividing the disk into track and sector दिखी hard disk में tracks होती हैं और sector होते हैं इनके बारे में आगे हम बताएंगे discuss करेंगे कि track और sector क्या हैं इसी session में अभी question आएंगे आपके सामने तो आपको एक idea लगेगा कि track और sector में क्या अंतर है तो किसी भी hard disk को track और sector में divide करना formatting के लाता है answer बिलकुल क्या है? बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला question है The correct answer is formatting Next Part of hard disk used as RAM is called देखो ये भी काफी प्यारा question है कहा रहा है hard disk का वो हिस्सा जो RAM में इस्तमाल किया जा सकता है या RAM की तरीके से इस्तमाल किया जा सकता है उसको क्या बोलते हैं? तो ये concept होता है virtual memory का जहांपर hard disk में से space लेकर RAM में इस्तमाल की जाती है और RAM की size को बढ़ा दिया जाता है और इस concept को बोलते हैं virtual memory तो इसमें RAM की size को बढ़ाया जाता है इसका मतलब this is called extended RAM तो answer हो जाएगा fourth that is extended RAM Very good अगला question guys data is accessed in hard disk in which manner? hard disk में data किस तरीके से access किया जाता है? यानि data किस तरीके से निकाला जा सकता है? random manner में? sequential में? random और sequential दोनों तरीके से? temporary या फिर none of these? answer है hard disk में data हमेशा random manner में निकाला जाता है तो answer होगा first one random manner या random fashion दिखी सिर्फ magnetic tape के case में magnetic tape आपने देखा होगा बहुत पुरानी device मानी जाती थी अना बहुत पहले यूज की जाती थी तो वो सिर्फ sequential access कर सकती है बाकी सब आपके random access पर ही काम करती है जितनी भी devices हैं चाहे वो CD हो, DVD हो, floppy disk हो या hard disk हो ये सब आपकी random access devices होती है next question speed of hard disk की measure day hard disk की speed को किस में नापा जाता है जैसे आप market में गए और आपको hard disk खरीदनी है तो आप क्या कहेंगी कि hards में दे दीजे PPM, DPI, flops या RPM किस में इसकी speed को नापते हैं तो answer है RPM बिलकुल सही जवाब है hard disk की speed को RPM मतलब revolutions per minute इसमें नापा जाता है और RPM की full form और as well as speed ये दोनों ही question बहुत ही प्यारे question है और exam में अक्सर देखने को मिल जाता है यहाँ से एक question तो याद रखेगा RPM और RPM की full form है revolutions per minute एक minute में कितने चकर काटती है यानि कितने revolution घूमती है hard disk और यही hard disk की speed भी कहलाती है अगला question अभी हम लोग ने देखा कि RPM में इसको measure करते हैं तो कितने RPM की speed होती है hard disk की normally 5400 RPM, 7200 RPM, 10,000 RPM, 15,000 RPM या फिर 3000 RPM तो देखिए hard disk में जो RPM की speed होती है वो 500 यानि 5400 ये भी सही है 7200 ये भी सही है तो market में आप जाएंगे तो आपको 5400 और 7200 RPM की hard disk मिलेगी लेकिन normally जो best मानी जाती है वो कौन सी है 7200 इसलिए इस case में answer लिखेंगे 7200 that is the correct answer वैसे 10,000 RPM तक भी speed available है लेकिन normal पूछ रहे हैं तो normal की case में हमेशा answer क्या होगा 7200 Next In year 2021 यानि 2020-2021 में Seagate ने confirm किया largest hard disk drive having capacity of यानि Seagate company जो की hard disk बनाने वाली company है और second most powerful company भी है क्योंकि पहले नमबर पर WD है हम लोग ने देखा भी और दूसरे नमबर पर Seagate आती है तो Seagate ने अभी हाल ही में announce किया है कि maximum capacity यानि सबसे बड़ी hard disk और इसकी capacity कितनी declare की गई है क्या पता है आपको तो बिलकुल ये काफी news trending में भी रही थी याद रखिएगा that is 20 TV 20 terabyte की hard disk सबसे बड़ी hard disk सबसे ज़्यादा capacity वाली hard disk declare की गई है Seagate के द्वारा अगला question hard disk surface are usually divided into concentric ring is called question कहा रहा है जो hard disk के उपर वाला जो surface है यानि जो परत है उसको divide किया जाता है rings में इस rings को क्या बोलते हैं तो जब भी exam में question ring के form में दिया हो तो समझ जाईएगा that is called track ring को क्या बोला जाता है track बोला जाता है इसको समझ भी लेते हैं इस diagram की मदद से देखी ये एक architecture है hard disk का जहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये जो गोल गोल सी ring बनी हुई है इसी को हम बोलते हैं track clear है तो rings are called track अगला question ring बनी हुई है इनके बीच में कुछ section divided है जिनको हम track बोल रहे हैं तो section within each track यानि track के बीच वाले जो section है इनको क्या बोला जाता है यानि ring के बीच वाले जो section है इनको क्या बोलते हैं sector, rpm, cylinder, head या platter तो बिलकुल सही the correct answer is sector देख लेते हैं एक बार देखे अभी हम लोग ने देखा था ये goal goal जो बनी हुई है ये rings है rings को हम track बोल सकते हैं और track में अगर आप देखें तो यहाँ पर partition बने हुए हैं छोटे छोटे जिनको हम sector कहते हैं और कोई भी जो data होता है हमारा वो इनहीं sector में store होता है ठीक तो जितने भी data computer में हम store करते हैं hard disk में वो कहाँ पर store होता है चाकर तो answer है sector में अगला question smallest physical storage unit on hard disk is called देखो यही question पूछ लिया कि सबसे छोटी physical storage unit hard disk में कौन सी होती है तो answer है sector यही sector आपकी smallest unit है जहाँ data को store करके रखा जाता है लेकिन अगर sector को अगर हम और ज़्यादा आगे की तरह बढ़ाते जाएं और दू sector include कर लें तो sector की combination से cluster बनता है जैसे आप diagram में देख रहे हैं कि हमने दो sector ले लिए तो यह cluster है यानि एक से ज़्यादा अगर sector को हम लेते हैं तो वो cluster frame out करता है और track मतलब बिल्कुल सही goal goal वाली ring जिनको हम track बोलते हैं और track के combination को ही cylinder बोला जाता है देखे नीचे अलग-लग platters में अगर हम track को combine करें तो इसको हम क्या कह देते हैं this is called as cylinder तो याद रखेगा कि अगर exam में collection of sector कहें तो cluster होगा और collection of track बोलें तो cylinder होगा clear हो गई बात next question what is the size of a sector on a hard disk अभी हम लोग ने देखा कि hard disk में data को store करने के लिए sector का use किया जाता है जो सबसे smallest storage unit भी है hard disk की तो question ये है कि इसका size कितना होता है एक sector का size कितना होता है तो answer है 512 bytes 512 bytes का होता है आपका एक sector तो what is the size of a sector on a hard disk 512 bytes very good अगला question what physical component of the disk is responsible for reading and writing data on the disk यानि hard disk में data को लिखने के लिए या data को पढ़ने के लिए किस component की requirement होती है platter, sector, cluster या read, write, head या फिर all of these तो देखिए hard disk के उपर जो data read, write होता है वो rw head की मदद से होता है जिसको read, write, head बोला जाता है तो answer क्या होगा? rw head, read, write, head image में देख भी सकते हैं platter है और platter के उपर आप देखिए एक 3 command जैसा आपको देख रहा है याना this is called as read, write, head जो platter के उपर move करता है और फिर यानि एक surface के उपर move करता है और इसी के थुरू data को read, write किया जाता है clear है? अगला question time required by the read, write, head to move from one track to another in hard disk is called यानि समय बताना है उस समय को क्या कहते हैं? जब rw head रहनी read, write, head move करता है track के उपर और read, write करने की कोशिश करता है data को तो उसमें जो लगा समय है उसको क्या बोला जाता है? तो answer है जब भी question में read, write, head दिया गया हो तो याद रखेगा answer क्या होगा? seek time होगा फिर से मैं repeat कर रहा हूँ कभी भी question में read, write, head दिया हो तो answer हमेशा क्या होगा? seek time होगा अगला question देख लेते हैं the time taken to move the disc arm to the desired slenderous coil अब देखी इस question में भी अगर आप ध्यान से देखेंगे to disc arm दिया गया है? disc arm का मतलब होता है read, write, head, arm तो यहाँ पर भी answer फिर से क्या हो जाएगा? seek time तो यानि जो समय लगता है disc को move करने पर cylinder के उपर उसको हम क्या बोलते हैं? उसको भी seek time बोलते हैं तो आपको याद बस एक चीज रखनी है और वो क्या है? बिलकुल सही that is read, write, head या फिर disc arm आए तो इस case में answer क्या होगा? seek time होगा अगला question time delay between a request for data and the return of the data of the hard disk is called यानि आपने hard disk से एक request करी data की और उसने आपको data ला कर दिया तो request और response में लगा समय latency time कहलाता है तो इन time से भी एक question exam में जरूर आता है seek time या फिर latency time तो आपको short trick क्या पता चली यहां से? कि कभी भी read, write, head दिया हो तो इस case में answer seek time होगा और अगर कभी भी question में request और response given हो कि request किया जा रहा है data को और उसको return होने में या response करने में कुछ समय लग रहा है तो इनकी बीज का जो difference है समय का इसको latency time कहा जाता है समझ में आ गई बात? very good इन WD hard disk company WD stands for जैसे कि अभी starting में हम लोग ने बात की थी कि hard disk बनाने वाली company दो ही famous है एक तो WD है और दूसरी कौन सी है? Seagate WD की full form क्या होती है work division, western digital warm digital western disk या फिर world disk and the correct answer is western digital यानि second बिल्कुल सही जवाब होगा इस case में अगला कुश है hard disk is made up of hard disk किसे मिलकर बनी होती है? circular plate aluminum magnetic material glass या all of these तो यह जो आपकी hard disk है जिसको हम magnetic disk भी बोलते हैं या इसको हम secondary storage device भी बोलते हैं hard disk किस से connected होती है? किस से attach होती है? option है processor, RAM, ROM, motherboard या CMOS तो hard disk basically connected किस से होती है? बिल्कुल सही यह mother bold से connected होती है तो answer क्या होगा hard disk is connected with mother bold और mother bold की उपर ही basically आपका processor, RAM, ROM या CMOS यह हर एक चीज आपके mother bold से ही connected होती है next question, mother bold भी बोलते हैं और mother bold को printed circuit bold के नाम से भी जाना जाता है तो यह भी आ सकता है exam में कि hard disk किस से connected होती है? तो हो सकता है mother bold ना दिया हो और printed circuit bold दिया गया हो तो इस case में answer हो जाएगा PCB, printed circuit bold last question of this session guys, बताइएगा hard drive come in two basic physical sizes, they are क्या रहा है hard disk जो है, वो दो size में अबलेबल होती है अब यह size कौन-कौन से है, कितने inch की hard disk होती है यह बताइए 1.5 या 2.5 inch 2.5 या 3.5 inch 3.5 या 4.5 inch 1 and 2 inch या 1.5 या 3.5 inch तो यह बात तो बिलकुल सही है कि hard disk मात्र यानि केवल दो ही size में अबलेबल है और वो है 2.5 inch की और 3.5 inch की यानि second बिलकुल सही जवाब यहाँ पर बनेगा तो I hope सो कि यह 35 जो कि बड़े ही प्यारे question थे यह आपको समझ में आयोंगी बहुती simple तरीके से मैंने समझाने की कोशिश करी है और यही से exam एक question भी बनता है तो क्या आपको यह question समझ में आये comment करके बताईएगा और अगर कहीं पर कोई doubt हो तो वो भी आप comment box में पुछिएगा क्योंकि मैं सच नरोडा आपके comment को बहुती शिद्दत से देखता हूं और उसके answer भी आपको provide करता हूं अना तो आज की session के लिए बस इतना ही बहुत जल्द इसी तरीके की videos को लेकर मैं आता रहता हूं अना तो अगर आप channel पर नए हैं तो subscribe करिएगा और video अगर पसंद आए तो like करके हमको बताइएगा कि sir video हमें पसंद आई है thank you very much bye bye and take care